नमस्कार, मैं अदिति ओझा और आप देख रहे हैं khabarfast का डिजिटल प्लेटफॉर्म। दिल्ली अध्यादेश, जिसकी चर्चा पिछले काफी समय से हो रही थी, विपक्ष के हंगामे के बीच लोकसभा में पास कर दिया गया। ये बिल पिछले काफी समय से सुर्खियों में छाया हुआ था। दरअसल ये बिल दिल्ली के अधिकारियों के ट्रांसफर और पोस्टिंग से जुड़ा हुआ है। क्या कुछ है इस बिल में और क्या है इस बिल के मायने और ये बिल पास होने के बाद दिल्ली में क्या कुछ बदलाव होंगे, इसी पर आज हम आपसे चर्चा करेंगे। दिल्ली अध्यादेश या यूं कह लें दिल्ली सेवा बिल, जिसको लेकर पिछले काफी समय से केंद्र और दिल्ली सरकार में तनातनी चल रही थी, उसे गुरुवार को लोकसभा में पास कर दिया गया। बिल के विरोध में विपक्ष ने वोटिंग से पहले ही सदन से वॉकआउट कर दिया, जबकि असदुद्दीन ओवैसी और हनुमान बेनीवाल सदन में मौजूद रहे। सदन में हंगामा करने के लिए आम आदमी पार्टी के सांसद सुनील कुमार रिंकू को मानसून सत्र से निलंबित कर दिया गया। इस बिल के पास होने पर केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने लोकसभा में कहा कि केंद्र के पास केंद्र शासित प्रदेशों पर कानून बनाने की शक्ति है, इसलिए उसे नियम बनाने का भी अधिकार है। इसके मद्देनजर ये विधेयक लाया गया है।
इस संसद को दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र या इसके किसी भी भाग के बारे में उससे संबंधित किसी भी विषय पर कानून बनाने का पूर्ण अधिकार प्राप्त है।
वहीं दूसरी तरफ बीजेपी पर हमला करते हुए केजरीवाल ने बीजेपी के 2013 के ट्वीट की पार्टी को याद दिला दी और ट्वीट करते हुए कहा कि हर बार बीजेपी ने वादा किया कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देंगे। 2014 में मोदी जी ने खुद कहा था कि प्रधानमंत्री बनने पर दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देंगे, लेकिन आज इन लोगों ने दिल्ली वालों की पीठ में छुरा घोंप दिया। आगे से मोदी जी की किसी भी बात पर विश्वास मत करना। अब आपको बताते हैं कि आखिर ये बिल अस्तित्व में कैसे आया। 11 मई को सुप्रीम कोर्ट की सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली 5 न्यायाधीशों की पीठ ने पुलिस, सार्वजनिक सुरक्षा और भूमि को छोड़कर सभी सेवाओं पर दिल्ली के निर्वाचित सरकार को अधिकार दे दिया था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले दिल्ली सरकार के अधिकारियों के तबादलों पर उपराज्यपाल का निर्णय अंतिम होता था। इसके बाद केंद्र सरकार ने 19 मई को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली संशोधन अध्यादेश जारी किया। इसमें राष्ट्रीय राजधानी के प्रशासन में सेवाओं पर उपराज्यपाल की शक्तियों का विस्तार किया गया। अब आइए समझ लेते हैं आखिर दिल्ली सेवा बिल आने से दिल्ली में क्या-क्या बदलाव होंगे।
दिल्ली सेवा बिल को लेकर आम आदमी पार्टी इसलिए चिंता में है क्योंकि इस बिल के पास हो जाने से दिल्ली के सीएम और राज्य सरकार की शक्तियां काफी हद तक कम हो जाएंगी। बिल के पास होने के बाद दिल्ली में जो भी अधिकारी कार्यरत होंगे उन पर दिल्ली सरकार का कंट्रोल भी खत्म हो जाएगा। ये शक्तियां एलजी के जरिए केंद्र के पास चली जाएंगी। इस बिल में national capital civil services authority बनाने का प्रावधान है। दिल्ली के मुख्यमंत्री इसके अध्यक्ष होंगे। अथॉरिटी में दिल्ली के मुख्य सचिव, एक्स ऑफिशियो सदस्य, principal home secretary, member secretary होंगे। अथॉरिटी की सिफारिश पर एलजी फैसला करेंगे, लेकिन वे ग्रुप ए के अधिकारियों के बारे में संबंधित दस्तावेज मांग सकते हैं। अगर अथॉरिटी और एलजी की राय अलग-अलग होगी तो एलजी का फैसला ही अंतिम माना जाएगा। लेकिन मोदी सरकार की सबसे बड़ी चुनौती इस बिल को राज्यसभा में पास करवानी होगी, जहां एक तरफ केंद्र सरकार राज्यसभा में आंकड़े जुटाने में लगी हुई है, वहीं दूसरी तरफ केजरीवाल विपक्ष को जोड़ने में लगे हुए हैं ताकि ये बिल पास ना हो सके। बता दें, राज्यसभा में बीजेपी के पास पर्याप्त आंकड़े नहीं हैं। अब ये देखने वाली बात होगी कि राज्यसभा में ये बिल पास हो पाता है या नहीं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और वीडियो के साथ। तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए khabarfast का डिजिटल प्लेटफॉर्म। इस खबर में हमारे साथ सहायक थे अमित कुमार। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और khabarfast को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।